सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि minecraft में आप अपने दोस्तों के साथ कैसे खेल सकते हैं, वो भी बिना लॉगिन किए, यानी कि जो multiplayer mode होता है उसको कैसे आप खेलेंगे अपने दोस्तों के साथ, वो भी बिना साइन इन किए, बिना अपने अकाउंट को लॉगिन किए। वो आज इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी ऐसा सोच रहे हैं कि यार multiplayer mode खेल ही नहीं सकते बिना लॉगिन किए, बिना अकाउंट को साइन इन किए, तो बस आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। इस वीडियो में आपको मैं जो तरीका बताऊंगा उससे आप सिर्फ एक दोस्त नहीं, दो दोस्त नहीं, जितना चाहे उतने दोस्तों के साथ multiplayer खेल सकते हैं, मजा कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल सही तरीके से। तो बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और ध्यान से देखना है। तो अभी हम बिना टाइम वेस्ट किए चलो जानते हैं कि कैसे आप minecraft में multiplayer mode खेल सकते हैं बिना साइन इन किए। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको मैं फोटो के जरिए समझाऊंगा, उसके बाद आपको अपने फोन में ये सब करना है। तो यहाँ पर अभी आपको सबसे पहले तो दो डिवाइस चाहिए, यानी कि दो मोबाइल फोन चाहिए। उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस करना है। तो यहाँ पर देखो मेरे पास दो मोबाइल फोन है, दो स्क्रीन है और दोनों में जो अकाउंट है वो लॉगिन नहीं हुआ है, कहीं पर भी आप देख लो साइन इन नहीं है। अब आपको इसके बाद करना यह है कि आपको सिंपली एक फ़ोन से वाईफाई ऑन करना है, एक फ़ोन से हॉटस्पॉट ऑन करना है। वाईफाई और हॉटस्पॉट आपको पता होगा क्या करते हैं उसका, उसको आपस में कनेक्ट करना है। अगर नहीं पता कनेक्ट कैसे करता है तो यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो। बस आपको वाईफाई हॉटस्पॉट को कनेक्ट करना है, ठीक है। अब उसके बाद आपको सिंपली करना यह है, आपको एक फ़ोन को अपने हाथ में लेना है, उसके बाद उसमें सेटिंग में जाना है, प्रोफाइल में जाना है और यहाँ पर देखो यूज सेलुलर डाटा, तो आपको सिंपली इसको ऑफ कर देना है, ठीक है। इसमें ऑफ करना है और उसके बाद आपको सिंपली इसमें एक क्रिएट करना है वर्ल्ड। तो आपको वर्ल्ड क्रिएट करना तो आता ही होगा। और हाँ, आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर वाईफाई और हॉटस्पॉट का कनेक्शन होगा। इसका मतलब ये है कि आप कहीं दूर से बैठे एकदम नहीं खेल सकते। वाईफाई और हॉटस्पॉट का जो भी रेंज रहता है, मतलब 20 या फिर 25 फीट इतना वाईफाई का कुछ रेंज रहता है, तो आपको अपने दोस्त के साथ ऐसे ही बैठ के खेलना पड़ेगा। आप दूर से ऑनलाइन नहीं खेल सकते, आपको अपने दोस्त के साथ बैठकर, मतलब एक रूम में बैठ के खेलना है, बस आप ये समझ लो। वैसे ही आप खेल सकते हो multiplayer mode को। हाँ, तो आपको यहाँ पर वर्ल्ड क्रिएट करना है। वर्ल्ड क्रिएट करना आपको आता ही होगा। जैसे ही वर्ल्ड क्रिएट कर लोगे उसके बाद यहाँ पर ना आपको एक सेटिंग मिलेगा multiplayer का, तो आपको इसको सिंपली ऑन कर देना है, क्योंकि हमको multiplayer खेलना है। तो आप multiplayer का जो जो आपको ऑप्शन मिलेगा वो सभी आप इनेबल कर देना, सभी को ऑन कर देना है, ताकि ऐसा ना हो कि आपको कोई ये वाला सेटिंग मिल ही नहीं रहा तो आपने इनेबल नहीं किया तो आपको मिलेगा कैसे, तो आपको इनेबल कर देना है। अब उसके बाद आपको दूसरा फ़ोन लेना है। जो पहला फ़ोन में तो वर्ल्ड क्रिएट कर लिए, अब आपको दूसरा फ़ोन लेना है। दूसरा फ़ोन यहाँ पर देखो दूसरा स्क्रीन आ गया। अब उसके बाद यहाँ पर जो यूज सेलुलर डेटा होता है ना, यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको आपको इसमें इनेबल कर देना है। तो जिसमें आपने वर्ल्ड क्रिएट किया उसमें आपको डिसेबल करना है, जिसमें आपने वर्ल्ड क्रिएट नहीं किया यानी कि जिसमें आप जुड़ने वाले हो उस वर्ल्ड में, मतलब उस वर्ल्ड में ज्वाइन हो गए, उस फोन में आपको इसे इनेबल करना है। जैसे इनेबल करोगे उसके बाद आपको सिंपली फ्रेंड वाले सेक्शन में आना है, मतलब गेम ओपन करोगे उसके बाद वर्ल्ड्स में जाना है। फिर यहाँ पर देख लो स्क्रीन में तो आपको मैं साफ ही साफ दिखा रहा हूँ, आपको फ्रेंड वाले सेक्शन में आना है। फ्रेंड वाले सेक्शन में जैसे ही आओगे यहाँ पर एक दिया रहेगा मतलब एक वर्ल्ड बना बुनाया रहेगा, इसमें कोई इन्विटेशन वगैरह नहीं लगेगा, क्योंकि हम देखो अभी हॉटस्पॉट और वाईफाई से कनेक्ट हैं, तो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली दिखा देगा कि आप इस सर्वर में इसमें ज्वाइन हो सकते हैं, इस वर्ल्ड में ज्वाइन हो सकते हैं। और यहाँ पर आपको सिंपल इसमें क्लिक करना है, ज्वाइन करना है। उसके बाद थोड़ा सा ऐसा कनेक्टिंग टाइप का यहाँ पर थोड़ा सा इंटरफेस आएगा और उसके बाद आप अपने फ्रेंड वाले वर्ल्ड में ज्वाइन हो जाएंगे, खेल सकते हैं। और देखो मैं बता देता हूँ इसमें कुछ प्रॉब्लम भी आ सकते हैं। पहली बार आप, यानी कि पहली बार अगर आप ऐसा करते हो तो कुछ समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपके फ्रेंड ने जो वर्ल्ड बनाया है उसमें मल्टीप्लेयर इनेबल है कि नहीं है, अगर वो इनेबल ही नहीं रहेगा तो यहाँ पर दिखाएगा कैसे, उसमें खेले खेल ही नहीं सकते आप। तो आप ये भी ध्यान में रखना। और उसके बाद गेम रीस्टार्ट करना, फिर से फ्रेंड वाले सेक्शन में जाना और फिर से यहाँ पर देखना, यहाँ पर आ ही जाएगा, मतलब आप कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है ना, वाईफाई और हॉटस्पॉट कनेक्ट होना चाहिए तभी यहाँ पर दिखाएगा। तो उसके बाद आप यहाँ से इजीली ज्वाइन हो सकते हैं। और ये भी ध्यान में रखना कि जैसे मान लो कनेक्ट नहीं हो रहा तो आप एक फ़ोन में, जिस फ़ोन में हॉटस्पॉट इनेबल किए थे और जिसमें वाईफाई इनेबल किए थे उसको जस्ट चेंज कर देना, ठीक है। कहने का मतलब है कि आपको विपरीत कर देना है, उल्टा कर देना है। जैसे कि आपने पहले वाले फ़ोन में वाईफाई इनेबल किया होगा, दूसरे वाले में हॉटस्पॉट, तो पहले वाले का वाईफाई बंद करो, उसमें हॉटस्पॉट इनेबल कर दो, दूसरे वाले का हॉटस्पॉट बंद करके वाईफाई इनेबल कर दो, जस्ट उल्टा कर देना है, ठीक है। आप उल्टा तो समझते ही होंगे। और अगर आप ऐसा उल्टा नहीं करना चाहते वाईफाई हॉटस्पॉट का, तो या तो आपने जिसमें वर्ल्ड क्रिएट किया है उसको कट कर दो, उसके बाद दूसरे वाले फ़ोन में वर्ल्ड क्रिएट करो और पहले वाले फ़ोन से उसमें ज्वाइन हो जाओ, ये भी आप कर सकते हो, ठीक है। जैसी आपकी मर्जी वैसे करके देखो। और मोबाइल डाटा भी आप ऑन करके देख लेना अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो। कईयों के फ़ोन्स में मोबाइल डाटा इनेबल करने के बाद ऐसा ज्वाइन वगैरह का ऑप्शन आता है, कईयों के में ऐसा ही आ जाता है, ठीक है। तो जो आपको मैं बता रहा हूँ वैसा आपको करना है। एंड इजिली मल्टीप्लेयर आप खेल सकते हो अपने फ्रेंड के साथ, और जितना चाहे उतने फ्रेंड को आप ऐसे ही जोड़ सकते हो, क्योंकि हॉटस्पॉट में तो मतलब बहुत लोगों को जोड़ सकते हैं, तो आप ऐसे करके ज्वाइन करके बहुत सारे फ्रेंड के साथ खेल सकते हैं। तो अगर ये ट्रिक वर्क करता है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना आपने multiplayer mode खेला कि नहीं खेला। और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, और भी ऐसे अच्छे अच्छे minecraft के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। सो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।